मैं पल दो पल का शायर हूं, यह वही गाना है जिसे अक्सर माही गुनगुनाते थे। आपने कई बार माही को यह गाना गाते भी सुना होगा। इसी गाने के साथ माही ने CRICKET को अलविदा कह दिया। सुनिएगा। तो सुना आपने वो गाना जो महेंद्र सिंह धोनी ने अपने फैंस के लिए डाला और उसके बाद अलविदा कह दिया CRICKET जगत को। जब महेंद्र सिंह धोनी की टीम में एंट्री हुई तो ड्रेसिंग रूम का माहौल अजीब सा था। यह कहना गलत नहीं होगा कि भारतीय टीम टुकड़ों में बटी हुई थी, लेकिन जब दो हज़ार सात का वर्ल्ड कप आया तो पूरे देश ने धोनी का लोहा माना और सराखों पर धोनी को बिठाया।
एक वो दौर था जब भारतीय CRICKET में कुछ भी ठीक नहीं चल रहा था। भारत के तब के सफलतम कप्तान कोच और कप्तान के विवाद की बलि चढ़कर टीम से बाहर हो गए थे। मैदान पर सचिन चोट से जूझ रहे थे तो मैदान के बाहर अपने आलोचकों द्वारा बनाए जा रहे संन्यास के दबाव से। युवराज सिंह और मोहम्मद कैफ जैसे खिलाड़ी प्रदर्शन में निरंतरता के अभाव के चलते टीम में अंदर बाहर होते रहते थे। इरफान पठान कोच ग्रेग चैपल की प्रयोगशाला बनकर न तो गेंदबाज रहे और न ही ऑलराउंडर बन सके। अनिल कुंबले एक दिवसीय फॉर्मेट में फिट नहीं बैठ रहे थे। कप्तानी द्रविड़ के कंधों पर थी। टीम में अंदरूनी राजनीति चरम पर थी। नतीजा बांग्लादेश से हारकर भारत शर्मनाक तरीके से दो हज़ार सात वर्ल्ड कप के लीग चरण में ही बाहर हो गया। छह महीने के अंदर ही पहले टी ट्वेंटी विश्व कप का आयोजन दक्षिण अफ्रीका में था। ये उस शर्मनाक हार से उबरकर खुद को साबित करने का मौका था। भविष्य की तैयारियों को देखते हुए चयनकर्ताओं ने एक युवा टीम चुनी जिसमें न सचिन थे, न द्रविड़, न कुंबले और न गांगुली। सबसे चौंकाने वाला फैसला था कि टीम की कप्तानी नए नवेले खिलाड़ी महेंद्र सिंह धोनी को सौंप दी गई। इसकी काफी आलोचना हुई। विशेषज्ञों ने इस टीम को विश्व कप की चोटी की आठ टीमों में सबसे फिसड्डी आंका, लेकिन फिर जो हुआ वो इतिहास में दर्ज हो गया। धोनी की कप्तानी में भारत विश्व चैंपियन बन गया। यहां से जुमला चल पड़ा, अनहोनी को होनी करते महेंद्र सिंह धोनी। रांची के लंबे बाल और गठीले बदन वाले धोनी ने दो हज़ार चार में भारतीय टीम में अपनी जगह बनाई। उस समय तक भारत अपने तीस साल के एक दिवसीय CRICKET के इतिहास में उन्नीस विकेट कीपर इस्तेमाल कर चुका था, पर कोई ऐसा नहीं मिला था जो बल्ले से भी कमाल दिखाने की काबिलियत रखता हो।
दो हज़ार चार में फिक्सिंग के चलते जब नियमित विकेटकीपर नयन मोंगिया टीम से रुखसत हुए, तब से चयनकर्ताओं ने अगले चार सालों में नौ विकेटकीपर पर दांव खेला। किसी का भी प्रदर्शन संतोषजनक न रहने पर आखिरकार राहुल द्रविड़ को ही विकेट के पीछे की बागडोर सौंप दी गई। द्रविड़ नियमित कीपर नहीं थे, लिहाजा विकेट के पीछे की उनकी गलतियां टीम पर भारी पड़ती थीं। इस दबाव में धोनी भी बिखर गए। घरेलू क्रिकेट में अपनी आतिशी बल्लेबाजी के लिए जाने जाने वाले धोनी अपने पहले चार मैचों में फेल हुए, लेकिन कप्तान के भरोसे ने उन्हें पांचवें मैच में भी जगह दिलाई और यहां वो हुआ जो तीन दशक में भारतीय क्रिकेट में ना हो सका था। धोनी पाकिस्तान के खिलाफ धुआंधार सैकड़ा जड़कर भारतीय क्रिकेट इतिहास के ऐसे पहले विशेषज्ञ विकेटकीपर बल्लेबाज बन गए जिन्होंने एक दिवसीय क्रिकेट में शतक बनाया था। हालांकि द्रविड़ पहले ऐसा कर चुके थे, लेकिन वो विशेषज्ञ विकेटकीपर नहीं थे। अब टीम में उनकी जगह पक्की हो गई, पर उनकी बल्लेबाजी तकनीक पर हमेशा आलोचकों की टेढ़ी निगाह बनी रही। इसलिए एक दिवसीय में तो वो अच्छा करते रहे, पर टेस्ट में उन्हें आजमाया नहीं गया। अपने आलोचकों को उन्होंने साल भर के अंदर ही श्रीलंका के खिलाफ एक सौ तिरासी रनों की पारी खेलकर जवाब दिया। ये किसी भी भारतीय का तब दूसरा सबसे बड़ा व्यक्तिगत स्कोर था। कहते हैं, जिसका उदय हुआ है उसका अंत तय है। हर उगता हुआ सूरज दुनिया को रोशन करने के बाद अस्त जरूर होता है, लेकिन उसके अस्ताचल की ओर प्रस्थान भी कई सितारों को चमकने का तरीका सिखा जाता है। माना कि माही ने जीत की तहरीर लिखना भारतीय क्रिकेट को सिखाया हो, लेकिन सच ये भी है कि हर पारी की एक एक्सपायरी डेट होती है। Bureau report, Janta T V.